बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम, वेलकम टू एंग्लिश पीज, आज के एस वेडियो में आप एक चोटा सा एडवांस एंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर सिखने वाले हैं, जो स्पोकन एंग्लिश के लिए इंतहाई आहम है, So let's start, आप ने उसे देखा या नहीं, आप उसे मेले या नहीं, आप ने उसे बुलाया या नहीं, आप गए या नहीं, आप यहाँ आये या नहीं, इन फिकरों को गोर से देखो, इस में एक चीज कामन याने सेम है, आवर वो है आप आवर या नहीं, आप या नहीं, इस तरह के फिकरे हम अपने डिली लाइफ में जरूर बोलते हैं या दूसरों से सुनते हैं, इस तरह के फिकरों के लिए एंग्लिश का जो स्ट्रक्चर है, वो इंतहाई सादा सेम्पल सा है, देट यू प्लस बिस फॉर्म अफ वर प्लस अबजेक्ट प्लस और नोट, देट यू प्लस फॉर्म अफ वर प्लस अबजेक्ट प्लस और नोट, लेट सी, वेट रहल आफ एग्जामपल पो बेठा अंडरस्टेंडेंग, अच्छे तरह समझने के लिए कुछ मिसाल देखते हैं, जितना ज्यादा प्राक्टेस करोगे, उतना ही आप के लिए बेहतर है, आपने उसे देखा या नही, आपने उसे देखा या नही, डिड यू सी हेम और नोट, बेलुकुल स्ट्रक्चर के एन मताबग, फर्मुले के एन मताबग, ये सेंटेंस हैं, next example for better understanding, अच्छी तरह समझने के लिए एक आवर मिसाल लेते हैं, जितना ज्यादा प्राक्टेस करोगे, उतना ही आप के लिए बेहतर है, प्राक्टेस, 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 आप उसे मेले या नही, आप उसे मेले या नही, did you meet him or not, कितना आसान सादा सा स्ट्रक्टेर हैं, या किन कीजिए कि यही चोटे चोटे स्ट्रक्टेर, स्पोकन एंगलिश के लिए इंतहाई आहम है, रोजाना एक स्ट्रक्टेर याद किया करें, और इसमें प्राक्टेस करें, महीनों में आपका स्पीकेंग का जो लेवन है, वो उपर जाएगा, निकस्ट एक्जामपल, उसने, आपने उसे बुलाया या नहीं, आपने उसे बुलाया या नहीं, ये रोटिन के सेंटेंसे हैं, रोटिन के पेकरे हैं, ये हमारे दिनी लाइफ से जड़े हुए हैं, नहीं, did you invite him or not? बिल्कुल structure के एन मताबिक, did you invite him or not? Next example for better understanding, आप गए या नहीं, did you go or not? अच्छे तरह समझने के लिए एक आवर मिसाल ले लेते हैं, आप आए या नहीं, did you come or not? आवर आखिर में ये फेकरा आप की लिए, इसको ट्रांसलेट करके comment box में जरूर लिखना देखते हैं कि कितने लोग इसको दुरूस्त करते हैं, आप सोये या नहीं, आप सोये या नहीं, subscribe English P.S. for more advanced English sentence structure, thanks, manana.